चलो बच्चों नमस्कार, neware टेक क्लास में आपका स्वागत है। आज हम एसी धारा डीसी धारा से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको याद रखना है, टिक मार्क करके रख लेना है। जब तक ये मार्क नहीं करोगे आपको समझ नहीं आएगा। इसलिए क्या होगा, मेनली है आपको सारे से सारे क्वेश्चन लिख के रखना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, डीसी धारा के प्रकार होते हैं। जनरली क्या होता है, डीसी धारा के बारे में आप जानते हो, एसी धारा के बारे में जानते हो, ठीक है। लेकिन डीसी धारा के कुछ आ, मतलब कुछ क्वेश्चन होते हैं, उनको हम आ, किस टाइप से सॉल्व करेंगे ये चीज़ बता रहा हूँ आपको। डीसी धारा के प्रकार होते हैं, डीसी धारा के प्रकार की बात कर रहा है, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीसी धारा के प्रकार की जब बात करता है तो आ, पहला ऑप्शन है यहाँ पे स्थिर डीसी, दूसरा परिवर्तनशील डीसी और तीसरा है पल्सेटिंग डीसी, ठीक है। तो तीन ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन दिए, चार में से आपको आ, मतलब यह है कि ये आइडेंटिफाई करना है या पहचान करना है कि कौन सी डीसी धारा के प्रकार हैं। तो स्थिर डीसी भी होती है, ठीक है। मैं आपको विद डायग्राम के साथ बता देता हूं कि फिक्स्ड डीसी का ये डायग्राम होता है, मतलब ये है कि टाइम के अकॉर्डिंग जो वैल्यू होती है, ठीक है, वैल्यू जो वोल्टेज का मान या धारा का मान जो होता है वो क्या होगा, फिक्स रहता है, मतलब ये कि चेंज नहीं होता, सीधा सीधा चलता है, तो इसे बोलते हैं स्थिर डीसी या फिक्स डीसी। दूस, दूसरा जो है यहाँ परिवर्तन, परिवर्तनशील डीसी मतलब होता है कि ये टाइम लाइन है और ये आ, मतलब ये कि मान वाली लाइन है, वोल्टेज या धारा के मान हो सकते हैं। तो इस डीसी में क्या होगा कि ये ऐसा मतलब ये कि चेंज होते रहता है, ठीक है, मतलब परिवर्तनशील इस इस टाइप से परिवर्तित परिवर्तित होते रहती है, तो ये परिवर्तनशील डीसी है। ये क्या होगा, ये फिक्स होगा, मतलब स्थिर डीसी, ये फिक्स होगा, ठीक है। और ये वेरिएबल डीसी होगी, ये कौन सी होगी, वेरिएबल डीसी होगी। और तीसरा जो है पल्सेटिंग की जब बात करते हैं तो पल्सेटिंग जीरो से मैक्सिमम जाती है, फिर जीरो से मैक्सिमम, फिर जीरो से मैक्सिमम, इस टाइप की पल्सेटिंग होती रहती है। तो ये पल्सेटिंग मतलब तीनों प्रकार की जो डीसी ये है पल्सेटिंग, ये कौन सी है, पल्सेटिंग, पल्स टाइप की बनती है, इसलिए ये तो ये सभी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है बैटरी से प्राप्त डीसी, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट, जो एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा संभावना हो जाती है, ठीक है। तो बैटरी से प्राप्त मतलब ये बैटरी या सेल के बारे में आप जानते हो, तो जैसे कि मान लो ये कोई सेल या बैटरी होती है, लिथियम बैटरी भी हो सकती है, ठीक है, या लेड एसिड बैटरी भी, कोई भी बैटरी हो सकती है, ठीक है। तो बैटरी से प्राप्त जो डीसी होगी, क्योंकि बैटरी में जो जो आवेशन करते हैं, मतलब चार्जिंग डिस्चार्जिंग, चार्जिंग करते हैं, ठीक है, और उसके बाद डिस्चार्ज, चार्जिंग करने का मतलब होता है कि उसके अंदर रासायनिक ऊर्जा संचित करना, ठीक है, मतलब विद्युत चार्जिंग करते हैं, मतलब यह है कि जब हम विद्युत, इसमें विद्युत धारा देते हैं बाहर से, तो डीसी विद्युत धारा देते हैं, जिसके कारण यहाँ इसके अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट मटेरियल होता है वो क्या होता है कि उसमें मतलब <clears throat> रासायनिक प्रोसेस के चलते मतलब ये है कि उसमें आवेशन की क्रिया हो जाती है। फिर उसके बाद यदि हम लोड कनेक्ट करते हैं, दो वायर जोड़ के लोड कनेक्ट करते हैं तो वही डीसी सीधे सीधे कहाँ बल्ब या कोई भी लोड में आती है। तो वो जो डीसी होती है वो हमेशा याद रखना कि फिक्स डीसी होती है। बैटरी या सेल से जो प्राप्त होने वाली जो डीसी होती है वो फिक्स डीसी होती है। ये चीज़ याद याद रखना है आपको, फिक्स डीसी मतलब स्थिर डीसी होती है, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है डीसी जनित्र, मतलब डीसी जनरेटर के बारे में आप नाम सुने होंगे, ठीक है। डीसी जनित्र कौन सी डीसी देता है, ठीक है। तो डीसी जनित्र ध्यान रखना है कि जो डीसी जनित्र होता है वो पल्सेटिंग टाइप की डीसी देता है। कौन सी डीसी देता है बेटा? पल्सेटिंग टाइप की डीसी देता है। ये मतलब ये है कि तीसरा इसका राइट आंसर होगा। फिर उसके बाद है रेक्टिफायर। रेक्टिफायर कौन सी है? अब रेक्टिफायर मतलब ये होता है कि रेक्टिफायर के नाम से जानते हो डायोड का यूज करते हैं हम, ठीक है। एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है वो डायोड होता है, डायोड साधारण डायोड होता है इस टाइप का, ठीक है। पीएन संधि डायोड होता है, पी टाइप और एन टाइप पदार्थ से मिलकर बना होता है, ठीक है। और इसमें हम जब एसी सप्लाई देते हैं, ठीक है, यहाँ पे लगा देते हैं, लोड लगा देते हैं, ठीक है, तो <clears throat> rectifier जो होता है वो कौन सी डीसी देता है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? पल्सेटिंग ही डीसी देता है। रेक्टिफायर भी कौन सी डीसी देता है? तो पल्सेटिंग डीसी देता है, ये इसका राइट आंसर होगा। फिर डीसी धारा का यूज किया जाता है, मतलब यूज के बारे में कभी-कभी पूछ लेता है कि डीसी धारा का उपयोग कहाँ करें, बैटरी चार्जिंग करने, क्योंकि बिना एसी तो एसी धारा से चार्ज होगी नहीं बैटरी, ठीक है। तो बैटरी चार्जिंग में भी यूज करेंगे इसका, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में भी यूज करेंगे और इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में भी इसका यूज करेंगे, मतलब ऑल इसका सभी, ये सभी इसका राइट आंसर होगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है एसी धारा के प्रकार, ठीक है। एसी धारा के टाइप की बात करता है तो जनरली एसी धारा के टाइप की बात करते हैं तो हम ए ये एसी है, एसी धारा के मेनली क्या है, तीन चार प्रकार की होती है, ठीक है। एसी धारा कितने प्रकार की होती है, तीन से चार प्रकार की होती है। जो ज्या तरंग मतलब यह है कि साइन तरंग होती है एक, ठीक है। एसी धारा साइन तरंग भी होती है, साटूत भी होती है, आपकी स्क्वायर भी होती है, ठीक है, आयताकार भी होती है, मतलब तीन चार प्रकार की होती है। तो यहाँ पे ज्या तरंग भी आएगा, साटूत भी आएगा और स्क्वायर, ठीक है। अब ज्या तरंग किस टाइप की होती है, तो ज्या तरंग मतलब एक साइनोसाइडल तरंग होती है, ये है ज्या तरंग, ठीक है, इसको ज्या तरंग बोला जाता है या साइन तरंग भी के भी नाम से जाना जाता है, ठीक है। दूसरी यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है साटूत तरंग। साटूत तरंग मतलब आरादाती इस टाइप का, आरादाती इस टाइप का सिंबल बना हुआ है, ठीक है। अगर मान लो स्क्वायर वेव की बात करता है तो स्क्वायर वेव मतलब इस टाइप की ऐसी वेव चलती है, इसे स्क्वायर वेव कहा जाता है, ठीक है। इसकी <clears throat> लंबाई चौड़ाई बराबर होती है, इसलिए स्क्वायर वेव मतलब आल, इसका सभी आंसर होगा आल, ठीक है, ये सभी इसका राइट आंसर होगा। अल्टरनेटर कौन सी तरंग देता है, ये चीज़ पहचानना है तो जान ध्यान रखना कि अल्टरनेटर, अल्टरनेटर के अंदर जो होता है, ठीक है, रोटर लगा हुआ रहता है। रोटर में जो प्रेरित विद्युत वाहक बल जो होता है वो एसी प्रकार का होता है। अल्टरनेटर में जो रोटर लगा होता है, ठीक है, एनएस पोल के मध्य गति करता है। यहाँ पे एनएस ये चुंबकीय फ्लक्स निकलते हैं और यहाँ से इस टाइप के दो वायर निकले हुए रहते हैं और यहाँ पे स्लिप रिंग लगा देते हैं, स्लिप रिंग के माध्यम से कनेक्ट कर दिया जाता है। तो इससे जो मिलने वाली अल्टरनेटर से कौन सी तरंग देता है, तो ये ज्या तरंग देता है। अल्टरनेटर कौन शुद्ध ज्या तरंग देता है अल्टरनेटर, ये चीज़ आपको याद रखना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मल्टी वाइब्रेटर कौन सी तरंग देता है, ठीक है। मल्टी वाइब्रेटर, मल्टी वाइब्रेटर मतलब होता है नॉन साइनोसाइडल दोलित्र कहते हैं। मल्टी वाइब्रेटर को किस नाम से जाना जाता है, तो इसको बेटा ये याद रखना है कि मल्टी वाइब्रेटर को नॉन साइनोसाइडल, ठीक है, नॉन साइनो मतलब जो साइन नहीं है, साइन को छोड़कर बाकी जितनी भी तरंग है वो तरंग उत्पन्न करेगा कौन, मल्टी वाइब्रेटर। तो साइनोसॉइडल, ठीक है, मल्टी वाइब्रेटर नॉन साइनो मतलब अज्ञा तरंग उत्पन्न करता है, मतलब ज्या तरंग को छोड़कर बाकी सभी प्रकार की तरंग उत्पन्न करेगा। वो स्क्वायर भी हो सकती है, साटूथ भी हो सकती है, आयताकार भी हो सकती है, तो सारी प्रकार की तरंग दे सकता है मात्र साइन को छोड़कर। कौन सी तरंग को छोड़कर, साइन तरंग को छोड़कर बाकी सब तरंग उत्पन्न करता है, मतलब स्क्वायर भी उत्पन्न करेगा ये, साटूथ भी करेगा और आयताकार, मतलब ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आपको इस टाइप से क्वेश्चन सॉल्व करना है। फिर उसके बाद है कौन सी धारा का मान समय के अनुसार परिवर्तित होता है। अब सिंपल सी बात है कि फिक्स जो डीसी धारा जो होती है वो सीधा सीधा चलती है, ठीक है, टाइम के अकॉर्डिंग, मतलब उसके मान में ये एम्पलीट्यूड में कोई चेंज नहीं होता मान में, ठीक है। लेकिन जो एसी धारा जो होती है वो उसका मान और दिशा परिवर्तित हो रही है टाइम के अकॉर्डिंग। देखो मान ये मैक्सिमम गया पॉजिटिव में, फिर नेगेटिव मैक्सिमम गया, फिर पॉजिटिव नेगेटिव, इस टाइप के मान और दिशा चेंज होते जा रहा है ना, पॉजिटिव फिर नेगेटिव, ठीक है, डायरेक्शन भी चेंज हो रही है। इसका मतलब ये समझ जाओ कि जो है वो कौन सी धारा जो समय के अनुसार परिवर्तित, एसी धारा समय के अनुसार परिवर्तित होते रहती है। कौन सी धारा का मान समय के अनुसार अपरिवर्तित, अपरिवर्तित मतलब समझ जाना है, ठीक है, अपरिवर्तित, परि, अपरिवर्तित मतलब फिक्स डीसी होता है जो समय के अंदर टाइम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होता, इसका मान और दिशा ये सीधी सीधी इस टाइप से चलती है, मतलब डीसी धारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एसी धारा कौन सी राशि, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसी धारा कौन सी राशि होती है। तो हमको पता है राशि से रिलेटेड क्वेश्चन है, एसी धारा कौन सी राशि होती है, राशि से रिलेटेड जब भी अगर क्वेश्चन आता है तो आपको समझ जाना है कि एसी धारा जो होती है जिसका मान और दिशा समय के अनुसार अगर परिवर्तित हो रहा है तो समझ जाना कि अदिश है, टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है तो अदिश राशि कहलाएगी ये। तो एसी धारा कौन सी राशि होगी, तो अदिश राशि होगी, ठीक है। फिर उसके बाद है डीसी धारा कौन सी राशि होगी, ठीक है, होती है। तो डीसी धारा कौन सी डीसी धारा का जानते हो कि ये फिक्स से चलती है, टाइम के अकॉर्डिंग इसके मान में चेंज नहीं होता, मतलब ये है कि ये कौन कौन सी राशि होगी, ठीक है, तो ये है सदिश, ठीक है, कौन सी राशि होगी? सदिश राशि होती है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसी धारा का उत्पादन वोल्टेज होता है। एसी धारा का उत्पादन वोल्टेज होता है, ठीक है, तो एसी धारा का न्यूनतम 11 केवी होता है और मैक्सिमम 33 केवी होता है, ठीक है। न्यूनतम 11 केवी और मैक्सिमम 33 केवी तक के हम कर सकते हैं, मतलब ये सभी इसका राइट आंसर होगा। यदि वो पूछता है न्यूनतम की बात करता है तो 11 केवी और मैक्सिमम की बात करता है तो 33 केवी, तो इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो सभी होगा 11 केवी, 22 केवी, 33 उत्पन्न किया जा सकता है, बशर्त यह है कि आपके पास इनपुट चाहिए। इनपुट मतलब प्राइम, प्राइम मूवर चाहिए ऐसा, ठीक है, जिसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा मतलब ये है कि अच्छे तरीके से घुमा सके अल्टरनेटर को और एसी का उत्पादन हम 33 केवी तक के। लेकिन भारत की बात करेंगे हम, भारत में एसी धारा का जो उत्पादन है 11 केवी तक के करते हैं हम। कितने केवी तक के? 11 केवी तक के करते हैं। ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। भारत में एसी का उत्पादन 11 केवी तक के किया जा सकता है बस। इसको 132, 220, 765 और जितना करना है उतना कर सकते हैं, ट्रांसफार्मर के माध्यम से कर सकते हो आप। लेकिन एसी धारा का उत्पादन जो होता है वो 11 केवी भारत में होता है। ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है, ये नोट करके रखना है। एसी धारा के लाभ की बात कर रहा है, एसी धारा के मेरिट और डीमेरिट की हम बात करेंगे। मेरिट मतलब होता है लाभ और इसके क्या-क्या फायदे हैं एसी धारा का, ठीक है। तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे उच्च वोल्टेज उत्पादन, मतलब ये है कि एसी धारा का जो वोल्टेज उत्पादन होता है वो उच्च वोल्टेज तक के कर सकते हैं अल्टरनेटर के माध्यम से। किसके माध्यम से? अल्टरनेटर के माध्यम से। और वो कितना मैंने आपको बताया कि एसी जो धारा का उत्पादन होता है वो कितना 11 केवी भी हो सकता है, ठीक है, 22 केवी भी हो सकता है, ठीक है, और 33 केवी भी हो सकता है। मतलब यह है कि 11 केवी, 22 केवी, 33 केवी इतना उत्पादन आप कर सकते हो। मतलब उच्च वोल्टेज उत्पादन करने में यह बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, पहली बात तो। दूसरा है संचरण की निम्न लागत। संचरण का मतलब होता है, यहाँ पे संचरण की बात कर रहा है, संचरण की बात कर रहा है मतलब ट्रांसमिशन, ठीक है। और निम्न लागत मतलब ये है कि हम निम्न लागत में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है। मतलब ये है कि ट्रांसफार्मर लगा के उच्च वोल्टेज बनाकर निम्न लागत लगाकर हम, मतलब वहाँ कोई कन्वर्टर नहीं रहते, महंगे महंगे कोई डिवाइस नहीं, बस ट्रांसफार्मर लगाओ, तार लगा दो, सीधे ट्रांसमिट कर दो, पहुँचा दो, ठीक है।
ये हो गया। और सरल वोल्टेज परिवर्तन, सरल वोल्टेज परिवर्तन मतलब होता है कि आसानी से वोल्टेज का स्टेप अप स्टेप डाउन किया जा सकता है एसी को, तो ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट है एसी धारा के हानि, ठीक है, तो एसी धारा के हानि की बात करते हैं, चुंबकीय प्रभाव सीमित, ये भी सही है। उच्च सामर्थ्य अचालक मतलब ये है कि इसमें उच्च सामर्थ्य अचालक का यूज करना, ये भी सही है, करना पड़ता है। एसी से इलेक्ट्रोप्लेटिंग असंभव, सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग नहीं, एक धातु पे दूसरी धातु की परत कैसे चढ़ाओगे एसी से, ठीक है, क्योंकि इसके मान और दिशा चेंज होते रहता है, इसलिए ये सभी इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है, ये सभी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा, ये चीज़ याद रखना है आपको। फिर भारत में एसी धारा की आवृत्ति बहुत ही इंपॉर्टेंट और ये सबसे ज़्यादा वीआईपी क्वेश्चन है, ये सबसे ज़्यादा वीआईपी बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। भारत में एसी धारा की आवृत्ति होती है 50 हर्ट्ज, 60 हर्ट्ज, 100 हर्ट्ज सभी। तो इसका जो राइट आंसर होता है, भारत में एसी धारा की जो आवृत्ति होगी, भारत में एसी धारा की आवृत्ति 50 हर्ट्ज मानी जाती है, ठीक है, 50 हर्ट्ज होगी, कितनी होगी, 50 हर्ट्ज, ठीक है, 50 हर्ट्ज भी होती है और 50 साइकिल पर सेकंड भी कहा जाता है, ये चीज़ याद रखना, चक्र पर सेकंड भी कहा जाता है। भारत में डीसी धारा की आवृत्ति कितनी होगी? अब डीसी धारा के डीसी के मान और दिशा चेंज ही नहीं हो रहे हैं तो आवृत्ति का क्या, इसमें कोई चक्र कंप्लीट नहीं हो रहा है तो इसमें आवृत्ति से कोई लेना देना नहीं है, और आवृत्ति से जब लेना देना नहीं है तो इसका राइट आंसर होगा शून्य आवृत्ति, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो इस टाइप से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है और आसानी से कैसे क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी टाइप के पैटर्न के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे, ये गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल रहा हूँ।